अभी सब्स्ट्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल इश्वर टीवी को और देखिए वीडियोस सबसे पहले परमसत्य क्या है तब कहा परमसत्य कृष्ण कथा ही परमसत्य है क्योंकि भगवान कृष्ण के जो कथा है भागवत जो ग्रंत है इसमें किसी भी प्रकार के स्वार्थ नहीं है जितनी कथाएं सुनाए जाएगा भागवत में जितनी कथा है सब हम सब के हित के लिए है भागवत ग्रन्थ ही वेक्ति के कल्यान के लिए इसलिए भागवत में किसी भी प्रकार के स्वारत नहीं है निर्मत सराणाम शताम निर्मत सग्रन्थ है اور उसके बाद में ये भागवत सुनने से क्या मिलता है सिवदम, सिवम, कल्याडम, ददाती, इति सिवदम देखिए कथा सुनने से हम सभी का कल्याड हो जाएगा तीन प्रकार के ताप का भी नाश हो जाएगा दैहिक, दैविक, भौतिक ताप का नाश करने वाला भागवत जी इसलिए भागवत को बारम बार पान करें बारम बार इसको श्रबन करें मनुष्य जीवन हम सभी को बार बार नहीं मिलने वाला भगवत कृपा से ठाकुर जी की दया से एक बार मानव तन मिला है लेकिन इस शरीर को पाने के बाद भी हमने बिर्थ गवा दिया केवल अन्य कर्मों में ही अपना समय व्यतीत कर दिया तो हम भजन नहीं करेंगे भागवत नहीं सुनेंगे तो हमारा कल्याण नहीं हो पाएगा इसलिए यही जनम मिला है मानव तन आप सभी को हम सभी को प्राप्त हुआ अभी हमारे पास में टाइम है इसलिए जितना हो सके मन को हरी चरण में लगाए और भागवत सुनने से व्यक्ति का कल्याण होता है तीन प्रकार के ताप का नाश हो जाता है ऐसे सुन्दर भागवत व्यास्ची द्वारा रचीत श्रिमद भागवत कथा स्रवन करें देखिए भागवत ये सब्द सुनते ही मन में भगवान आकर के बिराजमान हो जाते है आपने जब अपने चेत्र में भागवत हो रही जब सुना होगा तो उसी समय भागवान आपकी रिदय में आकर के बैठ गए भागवत सब्द से ही भगवान हमारे मन में बिराजमान हो जाते हैं इसलिए परम सत्य कृष्ण कता है भगवत चरित रहे